Welcome to the Master Classes. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे और फिट होंगे। सो, बच्चों, लास्ट क्लास में हमने सारे ट्रीटमेंट्स गुडविल के, एक्युमुलेटेड रिजर्व्स एंड प्रॉफिट्स के, लॉसेस के सब अच्छे से कर लिए थे। अब हम करेंगे फुल क्वेश्चंस। देखिए बच्चों, एडमिशन में और रिटायरमेंट में कोई फ़र्क नहीं है, सेम वही रिवैल्यूएशन पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और बैलेंस शीट बनती है। सिर्फ फ़र्क कितना है कि एक पार्टनर आने की बजाय जा रहा है, यानी कि रिवैल्यूएशन बिल्कुल सेम बनेगा, उसका प्रॉफिट लॉस बिल्कुल सेम वैसे ही डिस्ट्रीब्यूट होगा जैसे एडमिशन में होता है, सेम तरीके से कैपिटल अकाउंट बनेगा। फ़र्क क्या है, गुडविल जो पार्टनर लेके आता था वो सैक्रिफाइसिंग रेशो में बांट देते थे, अब जो जा रहा है उसकी गेनिंग रेशो में एग्जिस्टिंग पार्टनर्स उसे वापस दे देंगे और हम उसका जो भी आखिरी में बैलेंस निकलेगा उस बैलेंस को या तो पे कर देंगे या उसके लोन में ट्रांसफर कर देंगे। सेम बैलेंस शीट बनेगी, बिल्कुल भी कोई भी फर्क एक्स्ट्रा इससे ज़्यादा नहीं है। ओके, तो ये मत सोचना कि एक नया चैप्टर है, आप उसी चैप्टर की आगे प्रैक्टिस कर रहे हैं। और अब आपको डिटेल में मैं आपको एक क्वेश्चन करके दिखाऊंगा जिससे आप बिल्कुल और अच्छे से सब कुछ सीख जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास एक ब्रेक के बाद। Welcome back. सो बच्चों, आज हम कर रहे हैं question number 35, page 6.70, T S grewal new वाली बुक। एक अच्छा क्वेश्चन है जिसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखिए, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, पहले क्वेश्चन को पढ़ना है, ठीक है। क्वेश्चन को फास्टेस्ट करने का मतलब क्या है कि टाइम बचाना है, गलती नहीं करनी। और वो कैसे होगा? जब क्वेश्चन को आप आराम से पढ़ोगे, जितना आराम से पढ़ोगे उतनी जल्दी सॉल्व हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन पढ़ेंगे। तीन पार्टनर्स हैं, चिंतन, आयुष एंड सुधा। लिख लेते हैं हम, चिंतन, आयुष एंड सुधा, तीन पार्टनर्स हैं और इन तीनों की रेशो है five is to three is to two. Okay बच्चों, उसके बाद ये इनकी बैलेंस शीट दे रखी है। बैलेंस शीट में मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले क्या करना होता है, बैलेंस शीट को पढ़ना होता है। सबसे पहले एसेट साइड में देखो कुछ राइट ऑफ करने के लिए है, नहीं है। यहां से हमने उठा के क्या करना होता है, सबसे पहले यहां पे इनकी कैपिटल लिखनी होती है, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। ओके, लिख देते हैं 90 60 40। इसके बाद एसेट्स और लायबिलिटी साइड दोनों में देख लो, कुछ राइट ऑफ या रेज करने के लिए है तो आप देखोगे कि आपको दिखेगा जनरल रिजर्व्स हैं जो कि लायबिलिटी साइड में दे रखे हैं, रेज कर दो। 20,000 हैं तो ये हो जाएंगे, बिल्कुल ठीक, 10,000, six thousand, four thousand.
दस हज़ार छः हज़ार चार हज़ार।
Okay बच्चों, डिस्ट्रीब्यूट हो गए। अब आ जाते हैं एडजस्टमेंट्स पे। वो कह रहा है debtors of five thousand were to be written off as bad, यानी कि डूब गए, and provision of five percent on debtors for bad and doubtful debts was to be created. Okay, बना लेंगे। Goodwill of the firm on Chintan's retirement was valued at 1 lakh rupees and Chintan share of the same will be adjusted by debiting the capital accounts of Ayush and Sudha. अगर वो ये लाइन नहीं भी लिखता तो भी हम यही करते, क्योंकि रिटायरमेंट में एक ही ट्रीटमेंट होता है। Okay, gaining partners to retiring partner. Okay, stock was revalued 36,000. Okay, furniture was undervalued by 9,000. 9,000 कम लिखा हुआ है, अंडरवैल्यूड है, अब उसको बढ़ाना है। Liability for workman compensation 2000 was to be created. Reserve कोई है नहीं वर्कमैन कंपनसेशन का, फिर भी लायबिलिटी आ गई, नई लायबिलिटी क्रिएट कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Chintan was to be paid 20,000 by cheque, उसको 20,000 रुपए तो चेक के थ्रू देने हैं। And the balance was to be transfer to his loan account. दोनों ही बातें आ गई, या तो पूरे पैसे दे देते हैं या पूरा लोन डाल देते हैं, या पार्ट पेमेंट करके बैलेंस जो है हम लोन में ट्रांसफर कर देते हैं बच्चों। ओके, तो इसने दोनों बातें बोल दी। चलिए, रेशो निकालने की कोई जरूरत है नहीं क्योंकि कुछ दिया नहीं है, तो इसका मतलब, आ, चिंतन रिटायर हो गया है, तो न्यू रेशो जो आ जाएगी थ्री इज टू टू और गेनिंग रेशो भी क्या आ जाएगी three is to two. Okay, चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन। सबसे पहले डेटर्स वाला पॉइंट उठा लेते हैं। देखिए डेटर्स हमारे कितने के हैं, 60,000 के, उसमें से 5,000 का हमने क्या बना रखा था, प्रोविजन, और 5,000 ही हमारे डूब गए, तो यानी कि ये लॉस के लिए हम तैयार थे, ये लॉस हमारा हो गया। अब हमें इसका रिवैल्यूएशन में कुछ नहीं लिख-, लिखना। अब हमारे पास नेट डेटर्स बच गए कितने के, 55,000 के, जिसमें से वो कह रहा है 5% और डूबने के चांस हैं। अब हैं तो भाई कोई बात नहीं, लॉस फिर से बना लेते हैं अपना। 5% कितना आ जाएगा, एक जीरो हटा दो 10% और आधा कर दो, तो एक जीरो हटा के आधा कर दोगे तो आ जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये आ जाएगा हमारा to provision for bad debts, कितना, 2750। यहां पे आ जाते हैं डेटर्स पे, साथ साथ लिखते जाओ, प्रॉब्लम ही खत्म हो जाएगी। 55,000 के रह गए, ये वाली फिगर आएगी, माइनस प्रोविजन 2750, तो ये आ जाएंगे 52,250 रुपीज। ओके, कैलकुलेशंस चेक करते रहना, जल्दी जल्दी में कभी-कभी गड़बड़ हो जाती है क्योंकि ध्यान रिकॉर्डिंग पे भी होता है हमारा। ओके, चलिए अगला पॉइंट जो उसने दिया है वो दिया है गुडविल का। ओके, गुडविल निकाल लेते हैं। गुडविल कितनी है, 1 लाख, तो चिंतन का शेयर कितना आ जाएगा, 1 लाख का फाइव बाई टेन यानी कि हाफ विच इज 50,000, और इसको हमने किस में बांट देना है, थ्री इज टू टू की रेशो में, यानी कि कितना आ जाएगा 30,000 और 20,000, ये लो। ठीक है, ये दोनों मिलके देंगे। एंट्री कैसे होती है, एंट्री होगी, क्या नाम है इसका, Ayush capital account debit, Sudha's capital account debit to चिंतन कैपिटल अकाउंट, ठीक है, शॉर्ट में लिख लेते हैं, A debit S debit to C. Okay, इसको मिलेंगे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, ये देगा थर्टी थाउजेंड और ये देगा ट्वेंटी थाउजेंड। तो बच्चों ये कॉन्ट्रा एंट्री की तरह होती है, जैसे कैश बुक में करते थे इलेवेंथ क्लास में, दोनों साइड एंट्री होगी एडमिशन में, और यहाँ पे सिर्फ यही फर्क है। एडमिशन में हम क्या करते थे, बाय प्रीमियम लिख के सेक्रीफाइसिंग रेशो में बांट देते थे। यहाँ ऐसा नहीं है, क्योंकि ये प्रीमियम नहीं आया अलग से, कैपिटल में से एडजस्टमेंट हो रही है। ओके, कैसे है देखिए, चिंतन को दे रहे हैं, चिंतन क्रेडिट हो रहा है, यानी कि अगर फिर भी कुछ ना याद है एंट्री कैसे करनी है तो लेजर पोस्टिंग करनी तो आपको अच्छे से आते हो, इलेवंथ क्लास में सीखी आपने जनरल एंट्री की। सी क्रेडिट हो रहा है ए से और एस से, तो बाय ए बाय एस, ठीक है, फिफ्टी, थर्टी और ट्वेंटी, और ए और एस डेबिट हो रहे हैं सी से, तो टू सी। बस आपको एंट्री और उसकी लेजर पोस्टिंग आनी चाहिए। इसीलिए हमेशा कहता हूं कि फोकस ऑन जर्नल एंट्रीज। अगर जर्नल एंट्रीज आती हैं तो उनकी लेजर पोस्टिंग करके आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। चलिए अगले पॉइंट पे आ जाते हैं। गुडविल का पॉइंट हो गया। Stock was revalued thirty six thousand, stock की वैल्यू थी थर्टी, अब थर्टी सिक्स का हो गया तो छह हजार से वैल्यू बढ़ गई। साथ के साथ यहां लिख देंगे। ओके, नेक्स्ट वो कह रहा है furniture was under valued by nine thousand. Furniture हमारा था सिक्सटी का और हमने नौ हजार कम लिखा है, बढ़ा देते हैं, यहां भी फर्नीचर लिख देते हैं। उसके बाद कह रहा है एक लायबिलिटी है वर्कमैन कंपनसेशन की, क्रिएट कर देते हैं टू थाउजेंड, लायबिलिटी भी लिख देते हैं वर्कमैन कंपनसेशन, ठीक है, टू थाउजेंड। उसके बाद वो कह रहा है, बस कुछ नहीं कह रहा, वो कह रहा है बीस हजार उसको चेक से देने हैं, बाकी लोन में ट्रांसफर करने हैं। चलिए अब क्या करेंगे, सबसे पहले इसको क्लोज करेंगे, फिफ्टीन थाउजेंड टू प्रॉफिट, चिंतन तीनों में बांट देंगे, कितना आ गया four thousand, five thousand, ten thousand, two fifty. Okay, इसको रेशो में ओके
पाँच हज़ार एक सौ पच्चीस, तीन हज़ार पचहत्तर, दो हज़ार पचास।
लीजिए, गुड। चलिए जी बट गया। क्या करेंगे, इसको यहां ले आएंगे, क्लियर है यहाँ तक सबको? चलिए आगे चलते हैं, टोटल करेंगे इसका।
One lakh fifty five thousand one twenty five.
बिल्कुल सिंपल सिंपल सा टोटल है ये तो।
Sixty nine thousand
125,
हाँ वन ट्वेंटी फाइव.
हाँ 69,075 और ये आ जाएगा 46,050। चलिए यहाँ पे अब सबसे पहले बच्चों चिंतन को क्लोज करना है, क्योंकि ये रिटायरमेंट है। जो पार्टनर रिटायर हो गया उसके बैलेंस को कभी भी कैरी डाउन नहीं लिखते, क्योंकि वो रिटायर हो चुका है, उसका कैपिटल का बैलेंस नहीं आएगा, उसका कैपिटल अकाउंट क्लोज होगा। क्लोज कैसे होगा? बीस हजार रुपए तो हमने उसको चेक से दे दिए, तो टू बैंक अकाउंट। अब बाकी बचा कितना है? 155, 125, तो जो रह गया वो सीज लोन अकाउंट। अगर वो कुछ ना बोले तो आपको लोन अकाउंट ही करना है, पैसे मत देने लग जाना अपने आप से, ठीक है। तो इस ये रह जाएगा 135, 125, इन दोनों का बैलेंस निकल जाएगा। 69 में से 30 गए, 39,075, और 46 में से 20 गए तो 26,050। लो जी, अब वापस आ जाएंगे बैलेंस शीट पे। पहले ये चीजें लिख देंगे, C's loan account 135, 125, capital accounts of A and S 39,075, 26,050,
Sixty five thousand one twenty five.
Okay 65,125। अब लास्ट में क्या करना है, एक बार बैलेंस शीट को स्क्रॉल करना है, कर लेते हैं। प्लांट एंड मशीनरी के बारे में कुछ नहीं लिखा था, एज इट इज आ जाएगी 90,000। फर्नीचर हम लिख चुके हैं, स्टॉक हम लिख चुके हैं, डेटर हम लिख चुके हैं। कैश एट बैंक, अब देखिए यहां प्रॉब्लम हो गई है। कैश एट बैंक कितना था?
Fifteen thousand.
15,000, दे कितना दिया?
Twenty thousand.
ये तो नेगेटिव हो गया। अब क्या करोगे है बेटा?
Bank loan account,
Bank loan.
bank loan,
bank overdraft.
Eight hundred.
हाँ इलेवेंथ याद करो, याद आई बीआरएस? जब भी अगर कभी ऐसा होता है कि आपके अकाउंट में पैसे कम हैं तो, तो भी बैंक आपके चेक को क्लियर कर देता है और क्या देता है आपको, एक ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी देता है। तो बैंक ओवरड्राफ्ट आ जाएगा यहाँ पे आपका फाइव थाउजेंड रुपीज़। बात समझ में आ गई? ठीक है, ध्यान देना इन चीज़ों पे, तो यहाँ पे ये नहीं आएगा। आगे चलते हैं, एसेट साइड कंप्लीट हो गई, कैपिटल्स लिख दिया, प्रोविडेंट फंड ये है थर्टी थाउजेंड, जनरल रिजर्व हमने बांट दिए, क्रेडिटर्स टेन थाउजेंड, और कुछ अब हमारे पास बचा नहीं है लिखने के लिए। टोटल कर लेते हैं भाई, टू फिफ्टी, छः और दो आठ और नौ सत्रह, एक छः तीन नौ और एक दस और चौदह चौबीस, यही आ रहा है पक्का, इसने दे नहीं रखा।
Yes sir. नहीं इसमें ज़ीरो
वन ट्वेंटी फाइव और one twenty five two fifty, सात बारह सत्रह
क्या आगे ठीक है ना सर?
चार और छः दस और चार चौदह, लीजिए मैच हो गई। I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। तो बच्चों किस किस चीज़ का ध्यान देना है आपको, मैंने आपको एक एक बात बता दी, क्वेश्चन को करने का तरीका बता दिया। कितनी देर में हुआ है, कितनी देर की वीडियो हुई है, तो आप देखो कि मैंने आपको अच्छे से सब कुछ समझा के सारी कैलकुलेशंस के साथ 14 मिनट में वीडियो बना ली है। तो बच्चों जब आप प्रैक्टिस करोगे तो यकीन मानो कि आप 14 मिनट से कम में इन क्वेश्चंस को कर सकते हो, और वही आपको करना है क्योंकि एग्जाम में टाइम सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर रहेगा, राइट। तो ये जो मैंने आपको तरीका बताया है इससे गलती कभी नहीं होती और कुछ छूटता नहीं है। अदरवाइज अगर आप एक एक करके बनाओगे जैसे कि आप लोग बनाते हो तो कुछ ना कुछ भूल जाओगे, और जब बैलेंस शीट मैच नहीं होती तो फिर उसको मैच करने के लिए आपको पूरा क्वेश्चन दोबारा से रिव्यू करना पड़ता है और वो आपका बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। तो कोशिश करो इस मेथड को फॉलो करो, इसको प्रैक्टिस में लेके आओ ताकि आपके क्वेश्चन जल्दी जल्दी आसानी से फटाफट सॉल्व हो जाए। ओके, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, ऐसे ही एक अच्छे से क्वेश्चन के साथ। Till then please take care of yourself.